हमारे साथ अलग अलग जगहों से हमारे संवाददाता जुड़ गए हैं, उनका हम रुख कर लेते हैं। लखनऊ से मेरे साथ लोमस जुड़ गए हैं, इसके अलावा देहरादून से कुलदीप और वाराणसी से नवीन पांडे जुड़ गए हमारे साथ। लोमस का सबसे पहले रुख कर लेते हैं। लोमस, ओवरऑल आंकड़ा तेरह सौ सैंतीस प्रदेश में हो चुका है कोरोना संक्रमितों का। आबादी पर अगर नजर डालें, उत्तर प्रदेश की बाईस से तेईस करोड़ की आबादी है, उसके मुकाबले ये आंकड़ा बहुत ज्यादा नहीं कह सकते। जो स्थिति है वो कंट्रोल में है और ना सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी उत्तर प्रदेश में जिस तरह से काम हो रहा है कोरोना संक्रमण को कंट्रोल करने के लिए, कोरोना को, उसकी तारीफ हो रही है।
बिल्कुल आपने सही कहा, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा जो कदम उठाए जा रहे हैं काफी सकारात्मक कदम है। देश में नहीं विदेशों में भी उत्तर प्रदेश की काफी चर्चा हो रही है, क्योंकि आप देख सकते हैं जब कोरोना का मामला पूरे देश में आया तो कहीं ना कहीं उत्तर उत्तर प्रदेश में जो एक संख्या थी वो काफी स्थिर थी, लेकिन तबलीगी जमात के बाद ये संख्या लगातार बढ़ती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। अभी तेरह सौ से ज्यादा मामले यहाँ पे निकल करके सामने आ चुके हैं, लेकिन सरकार के जो द्वारा जो निर्देश दिए जा रहे हैं, जो कदम उठाए जा रहे हैं वो काफी सकारात्मक है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री खुद टीम इलेवन के साथ बैठक करके हर दिन किस किस पहलू पर काम होना चाहिए, क्या क्या अब तक कदम उठाए हैं, क्या क्या जो जिले स्तर पर काम हो रहे हैं, उसके एक रिपोर्ट ली जाती है उनके द्वारा, और कहीं ना कहीं जो अधिकारी है उनको साफ तौर पर निर्देश दिए जाते हैं। तो आज टीम इलेवन की बैठक होने वाली है साढ़े दस बजे, जो रोजाना बैठक होती है और खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा लिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो अधिकारी टीम इलेवन की बैठक में शामिल होंगे उनको कई यहाँ पे निर्देश दिए जाएंगे। और साथ ही आपको बता दें, कम्युनिटी किचन के विस्तार पर यहाँ पर मुख्यमंत्री के द्वारा काफी जोर दिया जा रहा है, क्योंकि साफ तौर पे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा कहना है कि कोई भी व्यक्ति भूखा ना रहे, कोई भी व्यक्ति भूखा ना सोए। तो कहीं ना कहीं कम्युनिटी किचन के विस्तार को यहाँ पर ध्यान में रखते हुए कई निर्देश दिए जा सकते हैं। और साथ ही तबलीगी जमात के आंकड़े काफी लगातार बढ़ते हुए जा रहे हैं, उनको लेकर के भी काफी यहाँ पर कदम उठाया जा सकता है। और साथ ही कई दूसरे, क्योंकि कई ऐसे जिले जहाँ पे छूट दिए जा चुके हैं, तो वहां पे किस तरीके से जिले स्तर पे काम हो रहा है और अधिकारियों के द्वारा क्या कदम उठाए जा रहे हैं उस पर चर्चाएं हो सकती है।
हम्म
और साथ ही भविष्य में क्या कदम उठाने जा उठाए जाने चाहिए उस पर यहाँ पर इस बैठक में काफी चर्चा होनी होने वाली है।
ठीक, कुलदीप भी हमारे साथ जुड़े हैं देहरादून से, उनका भी हम रुख करेंगे और जानेंगे कि वहां पर किस तरह की परिस्थितियां हैं। कुलदीप, उत्तराखंड की क्या स्थिति कोरोना को लेकर, क्या वहां पर भी कुछ हॉटस्पॉट्स बनाए गए हैं?
देखिए, उत्तराखंड के लिए जो मंगलवार का दिन था वो राहत भरा रहा, एक भी पॉजिटिव केस नहीं आया है। और आज की तारीख में उत्तराखंड में छियालीस पॉजिटिव केस आए हैं, जिसमें से कि उन्नीस लोग ठीक होकर डिस्चार्ज भी किए जा चुके हैं।
राज्य के लिए राहत की बात यह है कि राज्य के पर्वतीय जो जिले हैं उनमें अधिकांश जिले ऐसे हैं जो पूरी तरीके से अछूते हैं, यानी कि वहां पर कोरोना का एक भी मामला नहीं है। और ये राज्य के लिए राहत की खबर भी है, अच्छी खबर भी है। चार जिलों की बात करें, देहरादून की बात कर लें, हरिद्वार जिले की बात कर लें, उधम सिंह नगर जिले की बात कर लें, नैनीताल जिले की बात कर लें, तो ये चार जिले हैं जिनमें कि हॉट स्पॉट भी है और वहां पर जो सामुदायिक सर्विलांस है वो भी किया जा रहा है। खासतौर से देहरादून की बात करें तो सबसे ज्यादा जो मामले अभी तक सामने आए हैं वो देहरादून जिले से आए हैं। इसलिए यहाँ पर तकरीबन छह ऐसी कॉलोनी है जो पूरी तरीके से सील की गई है। यहाँ पर कोरोना संक्रमितों के पाए जाने के कारण से अब वहां पर कम्युनिटी सर्विलांस तो किया ही जा रहा है, लेकिन इन इलाकों को पूरी तरीके से लॉकडाउन किया गया है और यहाँ से किसी भी व्यक्ति को न आने की इजाजत है और ना ही किसी को यहाँ जाने की इजाजत है। केवल प्रशासन की जो टीम है वो ही इन इलाकों में आवश्यक सामग्री सामग्री की आपूर्ति करवा रही है, वो भी मोबाइल वैन के जरिए। तो फिलहाल उत्तराखंड के लिए राहत की बात जरूर कहेंगे।
हम्म
हालांकि अभी जो रैपिड टेस्ट होने थे वो दो दिन नहीं हो पाएंगे। रैपिड टेस्ट फिलहाल आई सी एम आर की तरफ से दो दिन के लिए रोक लगाई गई है, तो उत्तराखंड में भी उन पर रोक लगाई गई है। लेकिन इसके अलावा जो टेस्ट की फ्रीक्वेंसी है फिलहाल अब वो फ्रीक्वेंसी भी बढ़ाई जा रही है। कल जिस तरीके से दो सौ सतहत्तर के आसपास जो सैंपल्स थे वो नेगेटिव आए और अभी जो रिजल्ट अवेटेड है वो पाँच सौ के पाँच सौ से अधिक सैंपल का रिजल्ट उसका इंतजार है।
हम्म
लेकिन कुल मिलाकर अभी तक के जो आंकड़े सामने आए हैं उसमें ज्यादा जो केसेस रहे हैं वो तबलीगी जमात में शामिल हुए लोगों के केसेस रहे हैं। इसके अलावा बहुत ज्यादा केसेस उत्तराखंड में नहीं रहे।
हम्म
केवल जितने भी जो छियालीस केस है उनमें अधिकांश जो केस रहे वो तबलीगी जमात के में शामिल होकर जो लोग आए उनके हैं।
हम्म
दूसरा ये भी राहत है कि अभी तक उत्तराखंड में किसी भी तरह की जान का नुकसान उत्तराखंड में नहीं हुआ है। तो उत्तराखंड के लिए ये राहत की बात कह सकते हैं कि अभी तक के जो भी डेटा सामने आए हैं या फिर जिस तरीके से देश में उन स्टेट्स का फिगर भी सामने आया है जहां पर जो केस के डबल होने की रफ्तार की पूरी अवधि बताई गई है, तो उत्तराखंड में फिलहाल ये राहत है कि छब्बीस दिनों के आसपास का जो वक्त है जिसमें कि केस के डबल होने की रफ्तार के हिसाब से उत्तराखंड को आंका गया है और ये राहत की बात राज्य के लिए कह सकते हैं।
जी हम्म हम्म
जी।
बिल्कुल ठीक, आप बने रहिए, लौटूंगी आपके पास में। वाराणसी से नवीन भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। कोरोना को लेकर वहां की क्या स्थिति है, क्या अपडेट वाराणसी से है, कितने संक्रमित मरीजों का आंकड़ा है वाराणसी से नवीन, और लॉकडाउन का क्या पालन वहां पर कर रहे हैं लोग?
जी बिल्कुल, वाराणसी में चूँकि कोरोना की अगर बात करें तो कोरोना के सोलह मरीज वाराणसी में अभी फिलहाल हैं टोटल। कल एक और मरीज वाराणसी में कोरोना का पाया गया है, जिसके बाद से वाराणसी में कोरोना पॉजिटिवों की संख्या सोलह हो गई है और इसके साथ ही आठ मरीज वाराणसी में सही हो चुके हैं और एक मरीज की मृत्यु हो चुकी है। तो वाराणसी में आंकड़ा बढ़ रहा है, लेकिन धीरे धीरे आंकड़ा सही भी हो रहा है। अभी कल ही पूरे वाराणसी मंडल की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर टी डी यू हॉस्पिटल है, दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल से वाराणसी मंडल से टोटल ग्यारह पेशेंट कल सही होकर अपने घरों के लिए गए हैं, जिनको वहीं उनके घरों में क्वारंटाइन करने की व्यवस्था जिला प्रशासन ने बनाई है, जिसमें वाराणसी के तीन मरीज शामिल थे, जो महिलाएं थी, गंगा दो महिलाएं गंगापुर की रहने वाली हैं और एक बजट यहाँ की निवासी बताई महिला है। इसके साथ ही गाजीपुर के पांच कोरोना पेशेंट सही होके गए हैं और जौनपुर के तीन। तो वाराणसी में आंकड़ा खत्म भी हो रहा है, मरीज सही भी हो रहे हैं यहाँ पर, लेकिन शाम होते होते एक मरीज वाराणसी से मिल गया फिर कोरोना पॉजिटिव, जिससे बाद आंकड़ा बढ़ के पंद्रह से सोलह हो गया। तो सोलह आंकड़ा है यहाँ पर कोरोना पॉजिटिव का वाराणसी में।
हम्म
और लॉकडाउन लॉकडाउन की अगर बात करें तो लॉकडाउन का पालन वाराणसी में सख्ती से कराया जा रहा है।
हम्म
हालांकि कल जिलाधिकारी ने सख्ती दिखाते हुए दो सेक्टर मजिस्ट्रेटों को तलब किया है, जवाब मांगा है, क्योंकि वाराणसी की सब्जी मंडियों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन लोग नहीं करते हुए देखे गए हैं, जिसके बाद से दो सेक्टर मजिस्ट्रेट को जिलाधिकारी वाराणसी ने तलब करते हुए जवाब उनसे मांगा है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है।
हम्म हम्म हम्म
अगर कोई भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए या भीड़ भाड़ लगाता है तो धारा एक सौ अट्ठासी के तहत कार्रवाई करने की बात सीधे जिलाधिकारी वाराणसी ने की है। आपको तस्वीरों के माध्यम से वाराणसी के हालात पर दिखाते हैं कि पूरी तरह से वाराणसी के सड़कें देखिए, सुबह दस बजे का समय नियत किया गया है, उसके बाद के हालात देखिए, सड़कें सन्नाटा है।
ठीक,
कुछ लोग जरूर देखे जा रहे हैं जो आज आ रहे हैं सुबह के जरूरी सामान लेने के लिए। दस बजे का समय नियत किया गया है, लेकिन फिर भी वाराणसी में लॉकडाउन का लोग पालन कर रहे हैं और इस पालन जो नहीं कर रहा है उस पर जिलाधिकारी ने सख्ती के आदेश दिए हुए हैं।
बिल्कुल लौटूंगी आपके पास नवीन, बने रहिए। लोमस का रुख कर लेते हैं, लखनऊ से हमारे साथ लोमस हैं। लोमस, रोजाना टीम इलेवन के साथ सी एम योगी बैठक करते हैं, चाहे कम्युनिटी किचन का जायजा लिया जाए या फिर उपद्रवियों के खिलाफ कैसे एक्शन लिया जा रहा है, जो जरूरतमंद लोग हैं, गरीब बेसहारा, उन तक कैसे मदद पहुंच रही है, हॉटस्पॉट की बात हो, सभी पर नजर खुद मुख्यमंत्री बनाए हुए हैं और बड़े और कड़े फैसले भी लिए जा रहे हैं। आज टीम इलेवन की बैठक में क्या कोई और बड़ा फैसला मुख्यमंत्री ले सकते हैं?
बिल्कुल आपने सही कहा, जिस तरीके से जब से कोरोना के मामले उत्तर प्रदेश में सामने आ रहे हैं, खुद मुख्यमंत्री के द्वारा सभी अधिकारियों के साथ बैठक लिया जा रहा है, या वो सुबह का समय हो टीम इलेवन के साथ बैठक हो या फिर शाम की वी सी की समीक्षा हो, तो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री के द्वारा खुद नजर रखा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में किस तरह के हालात हैं। साफ तौर पर आज की जो टीम इलेवन के साथ बैठक होने वाली है वो काफी खास है, क्योंकि कम्युनिटी किचन के विस्तार पर यहाँ पर काफी निर्देश दिए जा सकते हैं और साथ ही जो उपद्रवी है उनके ऊपर क्या एक्शन लिया जाना चाहिए उन पर चर्चाएं हो सकती है। और साथ ही आपको मैं बता दूं कि जिस तरीके से जो तबलीगी जमात के मामले सामने आ रहे हैं उसको पूरी तरीके से कितने और तबलीगी जमात से जुड़े हुए लोग हैं उनके ऊपर कार्रवाई करने की यहाँ पे बात की जा सकती है। और साथ ही आप देख सकते हैं कल एक निर्देश दिया गया है कि सभी जिलों में कहीं ना कहीं अस्थायी जेल बनाई जाए, उस पर भी चर्चा यहाँ पे हो सकती है, क्योंकि मुख्यमंत्री के द्वारा कल आदेश दिए गए थे कि उस पर क्या कार्रवाई अब तक हुई है उस पर एक रिपोर्ट मांगी जा सकती है। तो कहीं ना कहीं जो टीम इलेवन की बैठक है आज काफी खास होगी और उन जिलों पे जहां पे छूट दिए गए हैं उन पे किस तरीके से काम हो रहा है, वहां के जिला अधिकारी किस तरीके से वहां पे लोगों से निर्देश का पालन करवा रहे हैं, उस पर चर्चाएं हो सकती है। और साथ ही आगे की रणनीति क्या रहेगी उस पर यहाँ पे मुख्यमंत्री के द्वारा काफी निर्देश दिए जा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं आज की बैठक काफी खास होगी और टीम इलेवन के साथ जो बैठक होने वाली है उसमें कई निर्देश यहाँ पे मुख्यमंत्री के द्वारा दिए जा सकते हैं।
बिल्कुल, कुलदीप देहरादून से है मेरे साथ। कुलदीप, ये अच्छी खबर है कि मंगलवार को कोई केस नहीं आया, राहत की खबर उत्तराखंड से है, लेकिन बावजूद इसके एहतियात बरतना होगा। ये नहीं समझना होगा लोगों को कि कम केसेस हैं तो आराम से वो लोग जाएं। लॉकडाउन को कितना जरूरी समझ रहे हैं लोग और क्या उसको अच्छे से फॉलो किया जा रहा है, और प्रशासन क्या लोगों को और जागरूक कर रहा है कि जो स्थिति है वो उसी तरह से बनी रहे, इसके लिए एहतियात बरतना होगा अभी भी सबको।
देखिए, कोरोना से जो लड़ाई चल रही है वो हर दिन की लड़ाई चल रही है। ये अच्छी बात है कि कल एक भी केस नहीं आया, लेकिन हर दिन जब नए टेस्ट सैंपल की रिपोर्ट आती है तो सबकी नजरें इस बात पर टिकी होती हैं कि कहीं आज कोई केस उत्तराखंड में बढ़ा तो नहीं। हालांकि प्रशासन की तरफ से, सरकार की तरफ से लोगों को पूरी एहतियात बरतने की सलाह भी दी जा रही है। और लॉकडाउन को लेकर किस तरह की स्थिति है, इस वक्त देहरादून के घंटाघर में हम लोग मौजूद हैं और वहां की मैं चाहूंगा कि तस्वीर दिखाना आपको मेरे कैमरा सहयोगी सोहन परमार से चाहूंगा कि वो कैमरा मूव करके थोड़ा सा दिखाएं कि ये जो घंटाघर का एरिया है, क्योंकि अलग अलग शहर के बीचों बीच का एरिया है और अलग अलग जगह से जो सड़कें यहाँ कर मिलती है, तो चक्रोता रोड की तरफ की ये तस्वीर है जहां पर आप देख सकते हैं कि बैरिकेडिंग पुलिस ने लगाई है और यहाँ पैरामिलिट्री को भी उतारा गया है सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा, जो एन सी सी के कैडेट्स हैं वो भी यहाँ बैरिकेड्स पर खड़े हैं, वो भी तैनात किए गए हैं। जो सिटी पेट्रोल यूनिट है उसके जो मेंबर्स हैं वो भी यहाँ तैनात किए गए हैं। लोगों में जिस तरह की जागरूकता होनी चाहिए, अक्सर ये देखने को मिल रहा है कि लोग अपने घरों से बाहर निकल रहे हैं। सरकार बार बार उनसे अपील कर रही है कि जब तक उन्हें या तो मेडिकल या तो कुछ इस तरह की बहुत जरूरत ना पड़े तब तक वो घरों से ना निकले, लेकिन बहुत से लोग अमूमन इस तरीके से बाहर निकलते हैं, उन्हें रोका जाता है, उन्हें पूछा जाता है और जो संतुष्ट जवाब नहीं दे पाते उनके चालान भी काटे जाते हैं। तो लोगों को खुद समझना चाहिए और यही वजह है कि लॉकडाउन किया गया है, ताकि जब लोग नहीं समझेंगे तो लॉकडाउन के जरिए कहीं ना कहीं उन्हें घरों पर बैठने के लिए सरकार इस तरीके से लॉकडाउन करेगी।
जी
एक अपील कल भी मुख्यमंत्री ने आम लोगों से की है कि वो लॉकडाउन जो भी सरकार ने इम्प्लीमेंट किया है उसका पालन करे, जब तक के लिए भी लॉकडाउन है उसका पालन करे, घरों से बाहर ना निकले। बहुत जरूरी काम अगर निकलता है तो उसके बावजूद भी निकले तो कम से कम मास्क लगाकर निकले।
जी
उत्तराखंड में सात से लेकर एक बजे की एक बजे तक की जो रियायत है जरूरी सामान की खरीद के लिए, बार बार लोगों से कहा जाता है कि वो अपने घरों के पास की दुकान से खरीदे, लेकिन ऐसे देखने को मिलता है कि लोग वाहनों पर सवार होकर निकलते हैं, टू व्हीलर।
हम्म ठीक हम्म और लोगों को भी इस बात को समझना होगा, जैसा कि आपने भी कुलदीप कहा कि ये जो लंग जंग है, ये जो लड़ाई है कोरोना के खिलाफ, इसमें जन सहभागिता बहुत जरूरी है और सभी को अपने अपने स्तर पर योगदान देना होगा, एहतियात बरतना होगा। आप तीनों का बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी इस पर देने के लिए।